नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वागता आपका अपनी यूटूब चैनल जी केक जाम में फ्रेंट्स आज इस वीडियो में बत करने वाले है राजतान हाईकोर 2019 के बारे में जी हाँ फ्रेंट्स में राजतान सामान है यान के टोप मैथव उनकी डिसकस करने वाले हैं जो आपके जाम की दस्टी से बहुत्ती मैथव कुण है फ्रेंट्स में आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा आईए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो कौन सी लोग देवी साप वीवी मोचनी देवी की रूप में विख्यात है सितामाता, सावितरी माता, गायतरी माता या बदरकाल चार ओप्सन आपके सामने हो फ्रेंट्स जितने में क्यूस्टन आपको आ रहे हैं आप साथ साथ में कमेंट करके आप में जरूर बताएं ठीक है फ्रेंट्स तो इसका सही अन्सुर क्या रहेगा गायतरी माता सी ओप्सन अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा फ्रेंट्स अब आपसे पूच ले जाए बगवती माता की यह क्या हो नहीं सकती पीठों में आपई दांड्या नंरत्य चीजिए ओफ्सीमें जाने वाला नरत्य रहें वाले नरत्य है और मुक्रिशों के द्वार्णद्य रहे हैं वाद्य अंत्र क्या हो यह option अपना इसमें बिल्कुल सही है, ठीक है, next, मान गाई की के लिए 1982 में पदम स्री से सम्मानित परशिद मैला थी, गवरी देवी, अल्ला जिला बाई, गवरी बाई, या आनंद कुमरी, चार option आपके सामने, friends, very important कि उससे नहीं है, बहुत बड़े दोस्तों, बिल्कुल सह या आपका अल्ला जिला बाई, भी उप्सन अपना इसमें बिल्कुल सही, यह, friends, राजस्तान में पदम स्री से किन किन को मैला को सम्मानित किया, वह मैं आपको बता हूँ, और मान गाई की सास्त्री गाईन की लोग से लिए, यह भी आपको बता होना चाहिए, और राज्य म लुथर उनको 1980 में समानित किया गया था, फिर जिला बाई है, अल्ला जिला बाई यह आपको दे रखाए, इसको 1922 में समानित किया गया था, और कर्षना पूनिया उसको 2010 में पदम स्री से समानित किया गया था, तो जो मैंने आपको नाम बता है, friends, यह राज्यतान में पद सीरी से जमानी परशिद मेला कुन थी अल्ला जीला बाई बी ओप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही है ठीक है नेक्स्ट कुर्जा ये मारे बंवर मिलाए 21 लोग गित का मुखडा है यह पूछा है तो आपको बताना है मुमल पनिहारी कुर्जा का जलियो चार ओप्शन आपक संदेश बिजवाने तो कुर्जा पक्सी को माद्या मना कर कुर्जा लोग की तक गाया जाता है जिसमें इसमें सही एंसर क्या रहेगा सी ओप्शन अपना इसमें राइट है ठीक है फ्रेंट से चलिए नेक्स्ट क्यूस्टन करते हैं माथ्य पर बांदने आप उसन कौन सा ह बुचारिया तुलसी रखडी अंगोटिया चार ओप्शन आपके सामने इसमें इसमें बिल्कुल से और राजस्तान मेरों का बुचन है जो सीर पर बांदा जाता है और सीर के अन्या बुचन कौन-कौन से हो भी आप बता सकते हैं कमेंड करके मैं आपको उता देता हूं कौ से समझते एक special video भी लेकर आ रहा हूं तो आप तैयार रहने फ्रेंट्स के लिए ठीक है से लिए next question करते हैं राजस्तानी वेस भूसा में चांद वेतारों की चाप वाला वस्तर क्या कहलता है दोड चांद आरा ताकी पठणी बिल्कुल से दोस्तों बिल्कुल सी आपका इसमें बी उप्शन अपने इसमें राइट रहेगा राजस्तानी वेस भूसा में चांद वेतारों की चाप वाला वस्तर क्या कहलता है जांद तारा कहलता है ठीक है अब इस question में बात है दोड ये दोड क्या है तो परिंट आपस यह बहुत पता हो जाए, भूमुले वश्तर है, ठीक है, पटनी, तो अपना इसक्योट्शन का C यह रहेगा, बी ओप्षन अपना इसमें राइट रहेगा, ठीक है, नेक्स्ट क्यूट्शन, निमन में से बेमेल को चीनित कीजिए, मतले इसमें बेमेल कौन सा है, कौन सा मेला जो किस इति को जाता हूँ आपको बताना है तो आप बता सकते हैं कंपो स serva मेला गांग क नहीं मनाई जाता हूँ है सब्सक्राइब करते हैं जैपूर में 30 कि सवारी किसमा में निकाली जाती है सब्सक्राइब करते हैं जैपूर में 30 कि सवारी किसमा में निकाली जाती है तो यह अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा प्रेंट इस यह आपको पीडियो फाइल आपको व्ट्सप गुरूप में मिलते रहेगे अगर आप इसका वीडियो देखने चाहते हो तो आपको इस ल चैनल पर चले दा हुए आपके वहां से जितने भी वीडियो है राजतान हाई कोड को जितने भी वीडियो बने में वो सारी वीडियो आपे देख सकते हो ठीक है चलिए नेक्स्ट क्यूशन मंदीर और स्थान के निम लिखते जोडों में से कौन सा सहीड डेंग से मेल नहीं है वह आपको बता है तो इसका क्या रहेगा सासफ बहो मंदृ टोंक में नहीं है रिचे कहां पर ही है नाग दामें ठीक है और न हैं रिखी कहुटili ऑपर parallel उद्यापुर में बिल्कुल सही है तो यह आपको याद रखना सास बहुमंद्र का नागदा में ए उप्षन अपना इसमें राइट रहेगा ठीक है प्रेंड्स मां आपको बता दूगा आपके हाई को ग्रूप डी से आपको आपको बुक्स आईए फ्रेंड्स आपको कैस ओन डिल्यूरी फ्री डिल्यूरी में आपको मिलेगा तो देख लीजिए आप यहां पर राजस्तान उचन्याले जोदपुर द्वारा आईजी तो चत् डिल्यूरी चार्ज भी नहीं देना पर देगो फ्रेंड्स अगर आप देखो दस स्पेसल ओफ्रों राजस्तान हाई कोट ग्रूप डी गेट 10 प्रेंट एक्स्टा डिसकाउंट एड टाइम ओफ ओर प्लेसिंग और फ्रेंड्स आप www.bookart.com से यह किताब अपने मंगा सकते हैं तो फ्रेंड्स वेरी इंपोर्टेंट देख सकते हैं आपके लिए आप घर बेठे बुक मंगा सकते हैं अगर 200 रुपे से अगर बुक मंगाते हो आपको जो चार लगा था डिलिवरी का वह आपको नहीं देना पड़ेगा और जुरूर नहीं फ्रेंड्स आप हाई कोट की मंगा हो जितने भी competition exam की तहरे सारी की competition के आप अलग अलग complete काई मंगा सकते हो प्रेक्टिस एट भी मंगा सकते हो मोडल पेपर भी मंगा सकते हो ठीक है तो फ्रेंड्स आपे www.bookart.com को आपे विजिट जरूर करें ठीक है चलिए next question देवडा वाटी क्या है देवडा वाटी क्या है मारवाड की उप बोली डूंडार की उप बोली मालवी की उप बोली या मिवाड की उप बोली वह आपको पताना है विजय दान देता यह सुमने जो सी éléments किसने अपको पताना है तो इसका घर बातारी फुलवारी नामक गरत जोदा खंडों में लिखा था यह आपको पताओना चाहिए और दस्वें खंड को केंदरी साहिते अकादमी पूर्शकार भी मिला है कि इनको वीजय दन देथा को C option अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा चलिए next दर्ती दोरारी वे पाथल पितल जैसी अमर रचनाओं के रचीता थे माने के लाल वर्मा पंडित बर्तव्यास तारा प्रकास जोची करने यालाल से थिया चार उप्सन आपके सामने है फ्रेंट तो इसका सी ए अन्सर क्या रहेगा करने यालाल से थिया फ्रेंट से और इनका जनम कावाँ फ्रेंट सुजानगर्ट जूरु में 1919 में हो था यह आपको याद रखना है फ्रेंट ठीक है पाथ रोर्पितल इनकी परशी दरचना और इनकी पदम सीरी तथा राजस्तान रतन से भी सम्मानित किया गया तो अपना इसमें डी ओप्सन अपना इसमें पर क्लिक जुरूड ना जिसे आपको जो भी इंपोर्टेंट वीडियो हो सारी के सारी आपको समय पे मिलते रहेंगे ठीक है चलिए नेक्स्ट क्यूशन करते हैं राजस्तान में सवाध इंता के बामा साजिनों ने 1921 में अपना सारा धन गांदी जी को सुपूर्द कर दिय आजादी के लड़ाएं में सामील हो गए कौन थे वो सेठी दामोदर्दास राठी सेठी इसुलाल जाजोडिया सेठी नर्शिनदास अगरवाल या इन में से कोई नहीं वह आपको बताने वेरी इंपोर्टेंट है फ्रेंस तो इसका सी एंसर क्या रहेगा सेठी नर्शिन अगरवाल फ्रेंट्स छेक है तो सी ओप्सन अपना इसमें रहेगा फ्रेंट्स नर्शिदास ने मात्र भूब में की रक्षया इतु धन का सयोकर भामा सावय मालना परताप का इतियास दो रहाया था फ्रेंट्स यह आपको याद रखने है वो कौन थे नर्शिदास वाले सी ओप्सन अपना इसमें राइट रहेगा ठीक है नेक्स्ट कोटा के किसोर सागर तालाब में जग मंदर का निर्मान किस रानी ने करवाय था मूसी मारानी सोमलेखा बर्ज कमर या रतन कमर वेरी इंपोर्टेंट है फ्रेंट्स का सीन सुर क्या रहेगा फ्रेंट्स यह यह लूए अपको याद रखना है रानी बर्ज कमर कोटा के साथ अका माराव दूर साल की रानी हो है वाल माराना संग्राम दिध्यू ते की पुत्री थी यह आपको याद रखना है तो इसका सीन्स वर क्यारेगा झार का निर्कमर ठीक है था गा बश्ञय बातनी já चलिए नेक्स्ट क्यूस्टन करते हैं कुल बोगोलिक शेत्रपल की दर्ष्टी से देश में राजस्तान का स्थान है पर्थम दिवते त्रिते चतूरते वेरी इंपोर्टेंट आप पता सकते हैं इसका सेंस्वर क्या रहेगा बिल्कुल इजी क्यूस्टन है फ्रेंट्स बिल्कुल इजी क्यूस्टन पर थमस्थान फ्रेंट्स क्यास्तर गिल्दर्ष्टी से राज़तान देश का सबसे बड़ा राज्य है उसका सेत्रपल कितना है फ्रेंट्स आपको पता होना चीद 3,42,249 km फ्रेंट्स आपको पता होना चाहिए बिल्कुल सभी था ठीक है जाले नेक्स्ट क्यूस्टन करते हैं लोग देवता गुगा जी के गुरु कोन थे बालकनात गोरकनात जसनात जंबेस्वत चार उप्सन आपको के सामने बेर इंपोर्टेंट तो इसका से अन्षुट क्या है फ्रेंट्स गोरकनात बी ऑप्षन अपनाइश में शही है गोगाजगा जनम गुर गोरकनात के आसिवादशी वाथ फ्रेंट्स और इन्हें सरफदंस के बचाहुए तू पूजा जाता है तो बी ऑप्षन अपन करने इसमें बिल्कुल सही है कि द्वारे किया जा नदद्से त्रिया अंदर के वर्त में इम कहते हैं जो वर्त होता है इसमें पूरोस होते हैं jadi next question करते हैं निमने से कोन दर्ष नियस्तल उद्यापूर में स्थित है गुरु गोविंसी चतान बाग तुसका सुर्या मंदिर चिल्ला सरीफ उप्युक्त सभी चार ओप्सन है फ्रेंड्स वेरी इंपोर्टेंट आप जल्दी से करके बताएं फ्रेंड्स का सी एंसर क्या रहेगा तो फ्रेंड्स का सी राजस्तान राज्या का संक्सित समारक है फ्रेंड्स ये भी आपको याद रखना है और फिर है चिल्ला सरीफ ठीक है सी उप्चन में चिल्ला ये हजरत गुलाम रसूल साब रहमतुल्ला अले की मजार है फ्रेंड्स तो इसका सी एंसर अपना डियो उप्यों चभी चलिए नेक्स्ट कुस्स करते हैं राजस्तान राज्या का पुर्वा पस्ची में उत्तर धक्षिन देसांतरियों एक सास्य उस्तार कितना है फ्रेंड्स वह आपको रतान है वेरी इंपोर्टेंट्स प्रेंड्स कितना है फ्रेंड्स से जल्दी साथ अबताए 8.70 पथा7.30 से जरग आपके सामने, इसमें और काम के गिंडना का ऩरथ है आपकार आपको बता है, कि अपने काम से पन काम से मतलब रहना, सभी या कल You पांको और क्रेंख दिएतो दो स्थे लेखाने होसा यह दो सभी होगिसे में मतलब centre's बबर रखना चाहिए यह option अपना इसमें बिल्कुल सही है ठीक है फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स यह थे हमारे आज गे टोप टांटी कुछन इसमें से आपने कितने कुछन सही हो आप में कमेंट करके जरूर बताएं फ्रेंट्स से वीडियो गर आपको अच्छा लगा होती है आ करना विल्कुल भी नहीं हो फ्रेंट्स आप अपने लिए ज्यादा नहीं तो दस से पंद्रा मिट का समय जरूर निकाले फ्रेंट्स ठीक है जितने भी हम क्यूस्टन लेका आता है उससे आपको एक्स्ट्राइक क्यूस्टन मिलें जैसे हम आज 20 क्यूस्टन बड़े तो मे वीडियो आते हैं कि आपके एक्जाम अभी होने वाले वह आप बात की छोड़ो और जितने भी अगर आपको नोटी किसन मिलेगा तो आपको बता दिया जाएगा कि आपके एक्जाम कब होगी तो बस आप अपने मन लगा कर अपनी स्टेडी जारी रखें ठीक है तो दोस्त तो फिर कल मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत